उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती के अभ्यर्थियों के लिए एक बड़ी अपडेट है। उत्तरमाला प्रकरण पर जो स्टे लगाया गया था सिंगल बेंच के द्वारा, तो उसे डबल बेंच में सरकार की ओर से स्पेशल अपील के द्वारा कहा गया था कि स्टे हटा दिया जाए। तो इस पर एक न्यूज़ निकल के आ रही है कि हाई कोर्ट से डबल बेंच से सरकार को राहत मिल गई है और हाई कोर्ट ने स्टे को हटा दिया है। तो अब आगे क्या होगा इसके बारे में भी विचार करेगी सरकार। लेकिन यहाँ पर जो न्यूज़ है वो ये है कि उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती उत्तरमाला मामले में स्पेशल अपील पर सरकार को मिली अंतरिम राहत। भर्ती प्रक्रिया सुप्रीम कोर्ट के 21 मई और 9 जून के आदेश के क्रम में की जाए, ये खबर निकल के आ रही है। यानी कि हाई कोर्ट लखनऊ से स्टे हटा लिया गया है और इसके बारे में भारत समाचार भी यही लिख रहा है कि उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती पर हाई कोर्ट का फैसला, हाई कोर्ट से यूपी सरकार को बड़ी राहत, हाई कोर्ट की डबल बेंच ने भर्ती से रोक हटाई, हाई कोर्ट की डबल बेंच से अभ्यर्थियों को बड़ी राहत। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर अब एक बड़ा सवाल भी सामने निकल कर आ रहा है और वो सवाल ये है कि जैसा कि आप जानते हैं कि सुप्रीम कोर्ट में शिक्षा मित्रों की जो प्रेयर थी उसको भी स्वीकार कर लिया गया है, जिसमें ये कहा गया था कि कुल मिला के सैंतीस हज़ार तीन सौ उनतालीस जो पद हैं वो शिक्षा मित्रों के लिए रिजर्व रखे जाएं और उसके बाद ये भर्ती प्रक्रिया सरकार आगे बढ़ा सकती है। लेकिन जैसा कि आप जानते हैं कुल मिला के सड़सठ हज़ार आठ सौ सड़सठ अभ्यर्थियों के सापेक्ष जो चयनित सूची जारी हुई है, अगर उसमें से ये पद यानी कि शिक्षा मित्रों के लिए जो प्रेयर की गई थी सैंतीस हज़ार तीन सौ उनतालीस पद, अगर इसको सुरक्षित रख लिया जाएगा तो फिर मेरिट तो अपने आप ही बदल जाएगी। तो ये एक बहुत ही अजीब तरीके की स्थिति है। देखना ये है कि सरकार इस पर किस प्रकार से आगे बढ़ती है। फिलहाल लेटेस्ट अपडेट यही है कि उत्तरमाला प्रकरण में सरकार को राहत मिल गई है और उत्तरमाला प्रकरण पर जो स्टे लगाए लगाया गया था तो उस पर जो है सरकार को राहत है, स्टे जो है वो हटा लिया गया है। तो फिर जो लेटेस्ट अपडेट होगी वो लेकर मैं आप तक पहुंचता रहूँगा। Thank you so much, have a great day, जय हिंद।